हेलो स्टुडेंट्स आज की इस वीडियो में हम करेंगे क्लास 6 मैट्स चैप्टर नमबर 6 एक्सरसाइज 6.3 का कोशन नमबर 1 कोशन नमबर 1 है फाइंड करना है आपको यहाँ पे आपको कुछ सम दिये हुए इसमें आपने प्लस माइनस की डिजिट को ध्यान रखते हुए इसको सॉल्व करना है तो प्रिवेस वीडियो में मैंने आपको इसके बारे में सब कुछ अच्छे से फॉर्मुला समझा दिया ह अगर आपने नहीं देखा है तो आप सीरीज वाइस चैप्टर को देखेंगे तो आपको यह चैप्टर बहुत इजी लगेगा इसलिए आप इसको सीरीज में जरूर देखना ठीक है तो चलिए स्टार्ट करते हम 6.3 मैं कोशिश करूंगी इस में भी आपको अच्छी तरीक क्लोज करना है उसकी बाद हमारे जो प्लस माइनस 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 प्लस ऐसे जो हमारे फॉर्मूले थे उसको फॉलो करना है ठीक है तो फस्ट ए हम लेते हैं हमारा ए क्या है कोशन कोशन है हमारा 35 माइनस ब्रेकेट के अंदर 20 ठीक है तो सबसे पहले हमने क्या करना ह bracket को close करना है तो क्या करेंगे हम 35 minus से bracket को close करेंगे तो minus और 20 ठीक है bracket के अंदर कोई symbol नहीं है बाहर minus है तो आपने क्या लगा देना है minus अब 35 में से हमने 20 को क्या करना है minus करना है कितना answer आगे आपका 15 तो बड़ी digit हमारी किसमे है उसका हमने sign लगाना है तो बड़ी digit हमारी कौन से है 35 35 क्या कि कोई sign नहीं इत मींस यह क्या है positive है तो यहाँ पर भी हमने ऐसा ही छोड़ देना है यह हमारा क्या हो गया answer ठीक है next बी पार्ट करते हैं हम बी हमारा क्या दे रखा है 72 माईनस bracket के अंदर 90 तो 72 माईनस bracket के अंदर आपका क्या है 90 तो सबसे पहले में आपको क्या पता है bracket close करना है तो 72 माईनस bracket के अंदर कुछ नहीं है इसको भी हमने क्या कर देना है ऐसे ही minus और 90 उसके बाद बड़ी digit 90 है और वो पिछे तो 90 में इसे हमने 72 को क्या कर देना है, माइनस करना है, तो कितना आ जाएगा यहाँ पर? यह आगया आपका 18, फाम कौन से लगाते है? बड़ी डीजिड का, बड़ी डीजिड कौन सी है, 90, इसले हम यहाँ पर क्या लगाएगए, माइनस, क्योंकि 90 क्या है माइनस यह हो गया हमारा answer next करते हैं next है हमारा c c part हमारा क्या दे रखा है c दे रखा है minus 15 bracket में है फिर minus और bracket के अंदर क्या है 18 तो इसको कैसे solve करेंगे सबसे पहले bracket close क्या minus 15 minus है और अंदर भी minus है तो minus minus क्या होता है plus तो हमने यहां क्या लगाना है plus और क्या जाएगा यहां पर 18 ठीक है अब क्या होगा यहां पर हमने फिर formula देखना है क्या है यह minus और plus plus minus minus 18 में से हमने क्या करना है 15 को minus करना है कितना आगे हमारा answer 3 बड़ी digit कौन सी हमारी 18 18 क्या क्या प्लस का sign है इसलिए हमें यहां कुछ नहीं लगाना है यह हमारा क्या हो गया answer ठीक है next question करते है हमारा C के बाद है हमारा D D हमारा क्या है bracket में है हमारा minus 20 और minus bracket के अंदर 30 ठीक है तो अब क्या करना है same as it is bracket solve की minus 20 minus अंदर कुछ नहीं है तो यह ऐसे ही as it is आ जाएगा अब देखो यहां पर क्या है minus और यह भी क्या है minus तो minus minus क्या होता है plus 20 और 13 को plus क्या तो कितना आ गया add क्या तो 33 परड़ी digit कौन सी हमारी 20 20 क्या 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 साइन है minus का तो हमने यहां पर क्या लगा दिया minus यह हो गया हमारा answer ठीक है next question करते है next हमारा question क्या है E E क्या दे रखा है आपको E है हमारे पास 23 minus bracket के अंदर 12 ठीक है तो अब same क्या करेंगे हम bracket solve करेंगे 23 यह minus यह minus क्या हो गया हमारा plus कितना आ गया यह 12 23 और 12 को plus करो कितना आ गया 23 और 12 को हमने plus किया तो आ गया हमारा 35 बड़ी digit 23 है इसका कोई sign नहीं इसका मतलब यह क्या है तो यह हो गया हमारा answer ठीक है चलिए next question करते है next है हमारा F बचा हुआ है तो यह है हमारा F ठीक है तो यहाँ पर हम इसको करते है F को F क्या दे रखा है आपको bracket में है minus 32 फिर minus और bracket के अंदर minus 40 तो क्या करना है सबसे पहले bracket solve किया minus 32 इस minus से इस minus को solve किया तो क्या आ गया plus और यहाँ पर क्या आ गया 40 ठीक है तो अब यह minus और यह plus plus minus minus तो 40 में से हमने 32 को क्या करना है minus करना है तो कितना answer आ गया 8 बड़े इस डिजिट हमारी किसमे है plus में तो हमने यह कोई sign नहीं लगाना यह हो गया हमारा answer I hope बच्चो यह सारे questions आपको समझ आ गए है तो please इस वीडियो को लाइक और चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया और सब्सक्राइब कर देना विटे नेक्स वीडियो में बाई बाई